दोस्तों, स्वागत है आपका कैरियर प्लस चैनल में। यहाँ पे देख लेते हैं इस समय जो है आज की सुबह खबरों में देखते हैं कि कोर्ट के फैसले पर जो है टिका प्रधानाचार्य भर्ती 2013 का परिणाम रिजल्ट जो है अशासकीय जो विद्यालय होते हैं उसमें 2013 का रिजल्ट जो है वो रोक दिया गया है। तो सीधी सी बात क्या है कि अभी जब ये भर्ती होगी तभी आपको जो चपरासी भर्ती और क्लर्क भर्ती देखने को मिलेगी। बार बार अभ्यर्थी जो है पूछते हैं कि सर ये बताइए इसमें जो है किस तरीके से भर्तियां होंगी, तो मैं आपको बता दूं ये भर्तियां मैनेजमेंट ही करेगा पर सरकार के द्वारा होगी। देखो इसमें लिखा हुआ अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों के लिए आठ साल बाद शुरू हुई है प्रधानाचार्य भर्ती फिर अटकी, मतलब कि छः सौ बत्तीस पदों के लिए दो हज़ार तेरह की प्रधानाचार्य भर्ती के साक्षात्कार जो है उनको अभी इसको पोस्टपोन कर दिया गया है। तो एक बात मैं बताना चाहूँगा, जब तक जो है आपका ये रिजल्ट नहीं आता तब तक प्रधानाचार्य भर्ती नहीं होगी और प्रधानाचार्य भर्ती होने के बाद ही आपको जो चपरासी और क्लर्क भर्ती देखने को मिलेगी। बार बार पूछ रहे हैं कब तक आएगी, मैंने आपको बता दिया एक्सपेक्टेड जो है पंद्रह जुलाई के बाद इसका जो है वो नोटिफिकेशन जारी हो सकता है चपरासी भर्ती और क्लर्क भर्ती का। सरकार की क्या मंशा है वो तो वही जाने, पर इसमें जो अभी जो जानकारी मिली है एक्सपेक्टेड जो डेट है मैंने आपको बता दी है। आगे देख लेते हैं, अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। इसमें लिखा हुआ है जो इस समय जो है आर्टिफिशियल जो है इंटेलिजेंस से पकड़े गए अभ्यर्थी, इन पर जो है एफआईआर दर्ज कर दी गई है। मैंने आपको बताया कोई ऐसा काम ना करे जिससे आपको पुलिस अरेस्ट करे। लिखा हुआ है कि इसके अंदर सब इंस्पेक्टर है और इसके अंतर्गत जो प्लाटून कमांडर पीएसी अग्निशमन नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों पर सीधी भर्ती के लिए दो हज़ार इक्कीस में ऑनलाइन इसमें लिखित परीक्षा के पाँच केंद्रों पर जो एफआईआर दर्ज करा ली गई है। यहाँ पे देख लीजिए लिखा हुआ साफ साफ जो है दो हज़ार इक्कीस में ऑनलाइन लिखित परीक्षा के लिए पाँच केंद्रों के लिए खिलाफ जो है एफआईआर दर्ज कराने की तैयारी है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के पकड़े अठहत्तर अभ्यर्थियों का अब तक गिरफ्तार किया जा चुका है। इसमें से जो है दो अभ्यर्थी कांस्टेबल के पद पर कार्यरत हैं। मतलब क्या है, कांस्टेबल की नौकरी इनको मिल गई होगी ऐसे ही, तो हो सकता है कि वो दरोगा बन जाए, तो इसीलिए जो है इसके अंदर इन्होंने धांधली करी है। और लिखा हुआ है इसमें उत्तर प्रदेश पुलिस प्रोन्नत बोर्ड ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों को जो है इन्होंने बाहर कर दिया गया। और इसमें लिखा हुआ इन पर जो है गैंगस्टर का केस चलेगा। ये संचालक होते हैं, ये कोचिंग संचालक हैं। एक तो आगरा का संचालक कृष्णा, एक संचालक एक आगरा का है, मेरठ का है और गोरखपुर का है। अब बात करते हैं जो है परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में गर्मी की छुट्टियां जो है वो कल से शुरू होने जा रही हैं, मतलब बीस तारीख से जो है छुट्टियां होंगी। और देख लीजिए लिखा हुआ है इसमें जो बीस मई से पंद्रह जून तक रहेंगे प्राथमिक विद्यालयों में इकतीस दिसंबर से चौदह जनवरी तक शीतकालीन अवकाश भी होता है। मतलब क्या है, ये गर्मियों की छुट्टियों के साथ साथ जाड़ों की छुट्टियाँ भी होती हैं। और परिषदीय जो प्रताप सिंह बघेल ने जो है उन्होंने बताया कि इसमें गुरुवार से पढ़ाई जो है बंद कर देंगे, यानी मतलब क्या कल से बीस मई से स्कूल बंद रहेगा पंद्रह जून तक। अब बात करते हैं जो इसमें जो उच्च प्राथमिक विद्यालय के अंतर्गत जो अनुदेशकों की भर्ती के लिए मैंने आपको बताया भर्ती हो चुकी थी, वह इसके अंतर्गत क्या है सत्ताईस हज़ार से अधिक जो अनुदेशकों का मानदेय में वो उन्होंने ये बोला है कि जो है सत्ताईस हज़ार अनुदेशक जो है प्राथमिक विद्यालय में लगे हुए हैं। इन्होंने ये कहा सत्रह हज़ार हमारा मानदेय होना चाहिए। अभी पहले इनका जो था केवल सात हज़ार रुपये था मानदेय मतलब संविदा पे लगे हुए हैं, प्लस दो हज़ार रुपये और बढ़ा दिया गया, तो इनका नौ हज़ार रुपये जो है इसमें जो है नौ हज़ार रुपये जो उच्च प्राथमिक में ये काम कर रहे हैं। तो अब ये बार बार बोल रहे हैं कि हमको जो सत्रह हज़ार करा जाए, ना कि हमारा जो है नौ हज़ार रुपये। तो वही केस की सुनवाई जो होगी, मैं आपको बताना चाहूँगा, वो उस केस की सुनवाई जो है वो बीस को होगी, ठीक है। तो मानदेय की सुनवाई अब जो है बीस तारीख को होगी। अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। इसमें लिखा हुआ है जो है कि दो विषयों के बयानवे असिस्टेंट प्रोफेसर को कॉलेज आवंटित कर दिया गया है। यह है डिग्री कॉलेज की बात बता रहा हूँ। डिग्री कॉलेज में जो है बयानवे नाइन्टी टू जो प्रोफेसर की भर्ती थी वो उनको कॉलेज जो है उन्होंने बांट दिया गया है। अब बात करते हैं जो है इसके अंतर्गत क्या है, लोक सेवा आयोग के अंतर्गत जो है अभियंत्रण सेवा परीक्षा उनतीस को होगी और फिर प्रवेश पत्र जो जारी कर दिए गए, स्क्रीनिंग परीक्षा की उत्तर कुंजी भी जारी कर दी गई है। साथ में जो है इसके अंतर्गत जो है उनतीस मई को पाँच शहरों में परीक्षा होगी। इसमें देखो लिखा हुआ है यहाँ पर उनतीस मई को पाँच शहरों में लोक सेवा आयोग जो है इनकी परीक्षा कराने जा रहा है। आप तैयार रहिएगा, इसमें एडमिट कार्ड भी इन्होंने जारी कर दिए गए हैं। अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। इसमें लिखा हुआ है जो है कि एमबीबीएस के दस हज़ार उम्मीदवार का जो, का जो है एनटीए पत्र और साथ में जो नीट को टालने की मांग, उन्होंने ये की है कि ये नीट परीक्षा इसको टाला जाए और लिखा हुआ इसमें जो है अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के करीब होने का दिया हवाला और सत्रह जून सत्रह जुलाई को होनी थी परीक्षा। तो एमबीबीएस जो पाठ्यक्रम में दस हज़ार से अधिक उम्मीदवार को राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी मतलब एनटीए को पत्र लिखकर मांग करी कि जो इसकी ये हटा दी जाए, टल जाए, पर ऐसा होगा नहीं, अपने समय पर ही होगी एमबीबीएस परीक्षा। अब बात करते हैं पशुपालन विभाग में जो है चीफ फार्मासिस्ट सहित जो तीन सौ आठ पदों पर होंगे सृजित। इसमें देख लीजिए लिखा हुआ है पशुपालन विभाग में जो है वेटरनरी फार्मासिस्ट जो संवर्ग के पुनर्गठन का रास्ता साफ हो चुका, अभी भर्ती बहुत जल्द होने जा रही तीन सौ आठ पदों पर जो है मेडिकल जो है पशुपालन विभाग के अंतर्गत। अब बात करते हैं इसके अंतर्गत जो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय को जो हिंदी ने कराई सर्वाधिक कमाई। हिंदी मतलब क्या, आपने देखा हमारी मातृभाषा हिंदी है, तो इसमें संयुक्त शोध में आवेदन के लिए पिचहत्तर जो है लाख के आसपास जो इसकी आय है। और देख लीजिए यहाँ पर, और क्रेट जो है दो हज़ार इक्कीस की परीक्षा तारीख बढ़ाने की मांग कर दी गई है। अब जो है यहाँ देख लीजिए लिखा हुआ है छः मेडिकल कॉलेजों में नर्सिंग के के लिए जो है तीन सौ अठहत्तर पद जो है वो सृजित कर दिए गए हैं। इसमें आप समझ सकते हैं मेडिकल कॉलेजों में भर्ती जो है कॉलेजों में नर्सिंग शुरू होने जा रही है और साथ में साठ साठ सीटों पर पढ़ाई होगी। तो वही चीज़ मैं आपको फिर बता रहा हूँ, फिर मेडिकल कॉलेज में आप तैयारी करते रहिएगा। तो तीन सौ अठहत्तर जो है पदों पर इनके सृजित कर दिए गए मेडिकल कॉलेज में। आगे देखते हैं शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों ने जो है बेसिक शिक्षा तो मंत्री को गिनाई गड़बड़ी। गड़बड़ी तो इसमें हुई है, इसमें जो बेसिक शिक्षा के उनहत्तर हज़ार शिक्षक सहायक भर्ती में आरक्षण जो पीड़ित है मतलब कि रिजर्वेशन वाले जो छात्र हैं इनको सीटें नहीं मिली हैं। तो ये तो हमेशा जो है मांग कर रहे हैं हमारी सीटें पूरी कर दीजिए। और साथ में अड़सठ हज़ार पाँच सौ में आपने देखा होगा सारी प्राथमिक विद्यालय की जितनी कापियाँ थी सब जला दी गई थी, क्योंकि वो केस पकड़ में आया था इसलिए।
आगे बात करते हैं जो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग मतलब यूपी ट्रिपल एस की प्रारंभिक अर्हता परीक्षा की आवेदन प्रक्रिया का ऐलान कर दिया गया है, जल्द हो सकता है। और आयोग इसमें अगले महीने इसके जो है विज्ञापन आने वाला पैट का, इसी के बाद आपको जो है क्लर्क भर्ती, चपरासी भर्ती देखने को मिलेगी, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी कराएगा इसमें क्लर्क भर्ती। साथ में जो है डेट भी पहले से घोषित कर देगी, अठारह सितंबर को इसका इसका एग्जाम हुआ था, पी ई टी का होगा, अठारह आप सितंबर को एग्जाम होगा इसका पीईटी का, ठीक है। और साथ में जो है इसके बाद आपको AGTA की वैकेंसी देखने को मिलेगी और साथ में जो है एक जेई की भर्ती आने वाली है, ठीक है। ये दो तीन भर्तियां लगी हुई हैं लाइन में, जैसी विज्ञापन है और प्लस इंटर कॉलेज में क्लर्क भर्ती पैंतीस सौ पदों पर आएगी। यहाँ पर भी देख लीजिए लिखा हुआ इसमें जो है कि PET UP triple S C PET अट्ठारह सितंबर दो हज़ार बाईस और बीस लाख से अधिक अभ्यर्थी जो आवेदन करते हैं इसमें। दरोगा भर्ती की परीक्षा में इन्होंने भी धांधली करी है। तो पुलिस भर्ती प्रबंधन ऑनलाइन फर्जीवाड़े में दो अभ्यर्थी मोहन यादव और राहुल को गिरफ्तार कर लिया गया। दोनों बुधवार दोपहर पुलिस लाइन में शारीरिक दक्षता में शामिल होने पहुंचे थे, इनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। ये देख लीजिए, दोनों दरोगा बनना चाह रहे थे, इन्होंने जो है गड़बड़ी करके तो इनको भी पुलिस ने पकड़ लिया है। और ये कैसे करते थे हैकिंग, तो इसमें लिखा हुआ है, इसमें जो आईपीएस एड्रेस हैक कर जो नकल कराई है, साथ में लिखा हुआ इसमें जो मनमोहन और राहुल सॉल्वर गैंग के संपर्क में आ गए हैं, ठीक है। तो आखिरी क्षणों में हल कर दिए सारे प्रश्न, मतलब शुरू के चालीस मिनट में कुछ नहीं हुआ, जैसे ही इन्होंने कोड हैक करा तो वैसे ही इन्होंने जो एक सौ सत्ताईस, एक सौ अट्ठाईस अंक इनको मिल गए। तो ऐसा तो बिल्कुल कतई ना करें कि यहाँ पे देख सकते हैं ना, तो पुलिस भी एकदम गिरफ्तार कर लेती है। अब बात करते हैं जो यूपी टेट वालों के लिए एनसीईआरटी की अधिसूचना से तय होगी टीईटी की परीक्षा। इसमें वही चीज़ है कि प्रसिद्ध विद्यालयों में प्राथमिक विद्यालय बीएड शिक्षक बाहर कर रहे हैं। कहना मतलब क्या है कि वही चीज़ कह रहे हैं कि बीएड वाली जो होती है, मैं साफ साफ बताऊँ आपको, इसमें बीएड वालों को बाहर करना चाहते हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती से, क्योंकि अभी जो राजस्थान सरकार में जो है रीट कराया गया था तो उसकी अभी सुनवाई इन्होंने देखो लगा दी, चौदह जुलाई तक जवाब मांगा सरकार ने जो है, ठीक है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कोई इन्फॉर्मेशन कोई भर्ती आपके हाथ से निकलना जाए, कोई सूचना आपके हाथ से छूट ना जाए। Please subscribe my YouTube channel career plus. Thank you very much.